ले तो आए हो हमें सपनों के गांव में प्यार की छाँव।
झील अच्छा, कंवल अच्छा, के जाम अच्छा है, तेरी आंखों के लिए कौन सा नाम अच्छा है। सांवले सौम्य चेहरे पर दो आंखें, झील सी खूबसूरत, मगर ऐसी कि देखने वाला इसी में गुम हो जाए।
ऐसी हूँ मैं गूंगा दर्पण, कुछ भी ना
वाकई इस अभिनेत्री की आंखों में ऐसा ही जादू था, तभी तो कोई उन्हें Sunayana कहता तो कोई उन आंखों में अपने लिए उम्मीद ढूंढता। नौजवानों के दिलों को उन्होंने ऐसा लूटा कि हर कोई उनमें अपनी भावी दुल्हन तलाशने लगा।
खिज़ां से क्या।
अपनी पहली ही फिल्म से रातों रात स्टार बनने वाली इस हीरोइन की कहानी वाकई बहुत दिलचस्प है। जिस फिल्म में इन्हें पहला ब्रेक मिला वो जबरदस्त हिट रही। इसके बावजूद आखिर इनके करियर पर ब्रेक क्यों लग गया? एक फिल्म की शूटिंग के वक्त ऐसा क्या हुआ कि उनको इंडस्ट्री से बाहर होना पड़ा? क्या आप यकीन करेंगे कि जिस प्रोडक्शन हाउस ने इन्हें रिजेक्ट कर दिया था उसी ने इन्हें बुलाकर चार-चार फिल्में एक साथ साइन की? क्या आप भरोसा करेंगे कि अपनी आंखों की खूबसूरती के चलते इनको तमाम फिल्मों में ऑफर मिले और इन्हीं आंखों की वजह से इंडस्ट्री ने इनसे किनारा भी कर लिया?
पुरवैया के झोंके आए,
साथ ही आपको बताएंगे कि इस हीरोइन पर फिल्माया गया एक गाना सालों से शादी के हर वीडियो में क्यों किया जाता है शामिल।
अपना प्यारा सा जग हो, कोई किसी से
दोस्तों, मैं हूं आपकी दोस्त और होस्ट RJKangna और आप देख रहे हैं अपना पसंदीदा यूट्यूब चैनल Cinema Safar. प्रोग्राम में आगे बढ़ने से पहले एक गुजारिश है कि अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो आगे बढ़ने से पहले चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें।
में प्यार की छाँव में बिठाए रखना।
ये गाना सुनते ही आंखों के सामने बरबस ही एक भोली भाली सूरत तैरने लगती है जो बेहद खूबसूरत थी और इस सूरत का एक प्यारा सा नाम भी है। तो चलिए पर्दा उठा ही देते हैं कि आखिर कौन है वो Actress. जी हाँ, हम बात कर रहे हैं अभिनेत्री Talluri Rameshwari की।
बिंदिया लगाई मैंने निंदिया गवाई,
1977 में rajshri production की एक फिल्म आई थी जिसका नाम था dulhanwahijopiyamanbhaye। ये फिल्म न केवल उस साल की सबसे बड़ी हिट फिल्मों में शामिल हुई, बल्कि सिल्वर और गोल्डन जुबली मनाकर उस फिल्म से डेब्यू करने वाले हीरोइन को रातों रात स्टार बना दिया।
पूछेंगे हाल दिल तो कहेंगे।
राजेश्वरी को ये फिल्म मिलने की कहानी भी काफी इंटरेस्टिंग है, जो हम आपको आगे डिटेल में बताएंगे।
किस्मत लिखी जो होती।
अपनी पहली ही फिल्म में तीखे नैन नक्श और सादगी से भरी इनकी बेहतरीन अदाकारी को लोगों ने इतना पसंद किया कि उन्हें जया बच्चन का दमदार सब्स्टिट्यूट माना जाने लगा। दक्षिण भारत से ताल्लुक रखने वाली इस अदाकारा का नाम पहली ही फिल्म से वैजयंती माला, वहीदा रहमान, हेमा मालिनी और रेखा सरीखी कामयाब हीरोइन की लिस्ट में लिया जाने लगा था।
हम कोई खिलौना है जैसे घुमा दिया घूम गई, जैसे चला दिया चल दी।
इसके बाद इनकी दूसरी और तीसरी फिल्म भी हिट हुई। अपने करियर में जबरदस्त तरीके से आगे बढ़ रही इस Actress के साथ फिर कुछ ऐसा हुआ कि मेहनत, हुनर और हुस्न के बावजूद किस्मत के आगे उनकी एक ना चली।
हमसे रूठले विधाता
एक हादसे ने कैसे पलटा उनके करियर का ग्राफ? ऐसा क्या हुआ उनके साथ जिसके बाद Bollywood ने उनसे दूरी बना ली? डायरेक्टर और प्रोड्यूसर की चहेती यह हीरोइन देखते ही देखते कैसे सिमट गई साइड रोल में? क्यों ये हीरोइन आंधी की तरह आई और बिजली गिराकर गुम हो गई? भले ही आज की जनरेशन उन्हें ना जानती हो, लेकिन उनके चाहने वाले आज भी लाखों में हैं।
तुम पे असर कुछ होता, तुम पे असर।
Actress rameshwari बचपन से ही काफी सुंदर थीं। लोग उन्हें Actress राजश्री की हमशक्ल मानते हैं। अपनी सादगी और कैरेक्टर में डूबकर अभिनय करने के लिए याद की जाने वाली इस अदाकारा से Bollywood ने क्यों छलावा किया?
तू तो जाए देश विदेश।
आखिर क्यों लीड रोल करते करते उन्हें अचानक मां, बहन और पत्नी के किरदार करने पड़े? इन सब बातों पर हम आगे चर्चा करेंगे, लेकिन उनकी फिल्मों पर बात करने से पहले जान लेते हैं rameshwari के बचपन और उनके परिवार के बारे में। आंध्र प्रदेश के काकीनाडा में 1956 में एक मिडिल क्लास फैमिली में rameshwari ने जन्म लिया। उनके पिता भास्करुदु तल्लूरी एक केंद्रीय कर्मचारी थे और मां गृहिणी थीं। पिताजी पढ़ाई लिखाई को लेकर काफी सख्त थे। क्योंकि उनकी बड़ी बहन का मेडिकल कॉलेज में सिलेक्शन हो चुका था, इसलिए अब rameshwari से भी ऐसी ही उम्मीद की जा रही थी। एक दिन rameshwari को घर से थोड़ी दूर किसी तेलुगु फिल्म की शूटिंग होने का पता चला। फिर क्या था, लड़कियों के झुंड के साथ वो भी चल दी शूटिंग देखने। rameshwari को इस सारे वाकये के दौरान इतना मजा आया कि उनके दिल में भी ऐसा ही कुछ करने का सपना पलने लगा, लेकिन घर का माहौल उन्हें ऐसा करने की इजाजत नहीं देता था।
इसी के कुछ महीनों बाद एक मैगजीन में पुणे के फिल्म एंड टेलीविजन इंस्टीट्यूट के एक विज्ञापन पर उनकी नजर पड़ी। रामेश्वरी को तो जैसे अपनी मंजिल का पता हाथ लग गया हो। उन्होंने अपने पिता को बिना बताए अपनी बहन को कॉन्फिडेंस में लेकर FTII में एडमिशन के लिए अप्लाई कर दिया और उसी साल 1973 में तिरुपति से अपनी स्कूलिंग पूरी करके उन्होंने इसमें एडमिशन ले ही लिया।
आपका खत मिला, आपका शुक्रिया, आपने
अपनी सपनों के मंजिल पर उनका ये पहला कदम था, लेकिन सबसे बड़ी समस्या तो अभी उनके सामने आनी बाकी थी। FTII में एडमिशन मिलने के बाद उन्हें हिंदी भाषा का ज्ञान न होने के कारण काफी मुश्किलें आ रही थीं। उन्हें ये लगने लगा था कि बिना हिंदी सीखे हिंदी फिल्मों की हीरोइन बनने का ख्वाब पूरा नहीं हो सकता, लेकिन हिंदी सीखना उनके लिए टेढ़ी खीर थी। उन्होंने अपने इस कोर्स को बीच में ही छोड़ने का मन बना लिया। लेकिन एक दिन उनके पिता हिंदी में लिखी चंदा मामा लेकर आए और रामेश्वरी से बोले, तुम्हें रोज इस पुस्तक के पैराग्राफ को ऊंचे स्वर में पढ़ना होगा और ये कोर्स तुम्हें हर हाल में पूरा करना है। तो इस तरह रामेश्वरी का कॉन्फिडेंस बढ़ा और उन्होंने हिंदी भाषा की जंग जीत ली।
आकर भी नहीं आए, ये जानने तक नहीं आए कि हम कैसे हैं, है भी या नहीं।
उनकी फिल्में देखकर कहीं से भी ये एहसास नहीं होता कि वो एक दक्षिण भारतीय हैं। उन्होंने अपनी पहली फिल्म dulhanwahijopiyamanbhaye में बिना किसी डबिंग आर्टिस्ट की मदद के खुद ही हिंदी डायलॉग बोले थे। इस फिल्म के गाने ले तो आए हो हमें सपनों के गांव में इस कदर हिट रहा कि आज भी जब शादी का वीडियो एडिट होता है तो ये गाना जरूर इस्तेमाल किया जाता है।
ले तो आए हो हमें सपनों के गांव में, प्यार की छाँव।
रामेश्वरी ने अच्छी हिंदी तो सीख ली, लेकिन फिल्मों में उन्हें कैसे ब्रेक मिला, अब बात उस पर करते हैं। जानते हैं कि उन्हें हिंदी फिल्मों में कैसे ब्रेक मिला, कैसे मिली एक नई लड़की को राजश्री जैसे बड़े बैनर की फिल्म। फिल्म इंस्टीट्यूट से अपना कोर्स पूरा करने के बाद रामेश्वरी मुंबई आ गई थीं। एक दिन उन्हें पता लगा कि rajshri production की टीम अपनी नई फिल्म के लिए ऑडिशंस ले रही है। राजश्री वाले अक्सर न्यूकमर को अपनी फिल्मों में मौका देते थे, तो रामेश्वरी ने भी अपॉइंटमेंट लिया और पहुंच गईं ऑडिशन देने, जहां उन्हें रिजेक्ट कर दिया गया। निराश रामेश्वरी लौट आईं। फिर एक दिन अचानक उन्हें राजश्री की तरफ से कॉल कर बुलाया गया। हुआ यूं कि मुंबई के FTII के ट्रेड शो में राजश्री वालों ने उनकी किसी फिल्म का एक छोटा सा हिस्सा देख लिया था और बस उन्हें रामेश्वरी में छिपा हीरोइन मटेरियल मिल चुका था।
न जाने क्यों कभी-कभी किसी सवाल का जवाब जानते हुए भी बताने का मन नहीं करता।
फिर क्या था, एक नहीं दो नहीं बल्कि चार चार फिल्मों के लिए उन्हें साइन कर लिया गया। उनमें से एक फिल्म किसी कारण से पूरी नहीं हो पाई। लेख जी टंडन की फिल्म dulhanwahijopiyamanbhaye रामेश्वरी की पहली रिलीज फिल्म थी जो सिनेमाघरों में आते ही छा गई।
हम भी मन चाह मोती।
भले ही इस फिल्म के लिए रामेश्वरी को कोई अवार्ड नहीं मिला, लेकिन ऑडियंस का भरपूर प्यार और सम्मान मिला। इसके बाद तो उनके नाम और काम की चर्चा चारों ओर फैल गई। उनके बारे में तो यहाँ तक कहा जाने लगा कि फिल्म इंडस्ट्री को नई जया बच्चन मिल गई है। दरअसल लेट सेवेंटीज आते आते जया शादी कर सेटल हो चुकी थीं और अपना घर संभाल रही थीं। इसी बीच रामेश्वरी ने फिल्मों में एंट्री ली और सादगी के साथ उनका दमदार अभिनय लोगों को इतना भा गया कि उनकी तुलना जया बच्चन से की जाने लगी। उस समय में हीरोइनों के लिए गोरा रंग होना पहली शर्त होती थी, लेकिन सांवले रंग के बावजूद रामेश्वरी का स्क्रीन प्रेजेंस इतना असरदार होता था कि दर्शक टकटकी लगाकर उन्हें देखा करते थे।
दादाजी को मत छोड़िए, इस घर को मत छोड़िए, हम आपको हाथ जोड़ते हैं, आप यहाँ से मत जाइए, हम यहाँ से चले जाएंगे, आप हमारी वजह से दादाजी को मत छोड़िए।
1978 में उनकी एक और फिल्म मेरा रक्षक नाम से आई। इसमें उनके साथ मिथुन चक्रवर्ती थे। इस फिल्म ने बॉक्स ऑफिस पर अच्छा प्रदर्शन किया। इसके बाद तो रामेश्वरी की तरक्की का ग्राफ और बढ़ गया।
ऐसी बिखरी है सोने जैसी किरणों की अलबेली डोर।
रामेश्वरी का करियर उनकी उम्मीद और सपनों के मुताबिक ही चल रहा था। अच्छा काम, अच्छा नाम और बेशुमार शोहरत उनके कदमों में थी। लेकिन अचानक एक ऐसा हादसा हुआ जिसके चलते न सिर्फ उनके सितारे गर्दिश में आ गए बल्कि उनके करियर पर भी ग्रहण लग गया। दरअसल 1979 में उनकी एक और फिल्म रिलीज हुई Sunayana, जिसमें उनके अपोजिट nasiruddin शाह थे। एक दिन रामेश्वरी घोड़े पर सवार होकर एक सीन शूट कर रही थीं। इसी दौरान वो घोड़े से गिर पड़ी और कोई नुकीली बारीक चीज उनकी आंख में जा लगी, जिसके चलते इनकी एक आईलिड बीच में से फट गई। इस पूरे घटनाक्रम में उन्हें कहीं और एक खरोंच तक नहीं आई। शूटिंग को रोक दिया गया। आंखों की सर्जरी के लिए उन्हें विदेश भेजा गया, जहां उनका कई महीनों तक इलाज चला। उनकी आंख बिल्कुल ठीक हो गई और जब वो लौटी तो उन्होंने शूटिंग पूरी की। Sunayana भी बॉक्स ऑफिस पर कामयाब रही, लेकिन सर्जरी के बाद रामेश्वरी की एक आंख थोड़ी छोटी दिखने लगी थी और यही उनके करियर में सबसे बड़ी रुकावट बन गई, जिसके चलते धीरे-धीरे डायरेक्टर्स और प्रोड्यूसर्स उनसे किनारा करने लगे और उन्हें काम मिलना कम हो गया।
हमसे रूठ ले
ऐसा लगता है जिगर मुरादाबादी ने ये लाइनें राजेश्वरी के लिए ही लिखी थीं कि मेरी आंखों का कुछ कसूर नहीं, हाँ मुझी को खराब होना था। राजेश्वरी जब विदेश से अपना इलाज कराकर लौटी तो बहुत सी फिल्मों में उन्हें रिप्लेस भी कर दिया गया था। हादसे के बाद उनकी जिंदगी पूरी तरह से बदल गई, लेकिन वो हार मानने को बिल्कुल तैयार नहीं थी। यही वजह रही कि अगले ही साल यानी 1980 में उनकी फिल्म आई आशा, जिसमें उनके साथ jitendra और reena roy ने भी काम किया था। ये फिल्म उस साल की सबसे बड़ी हिट फिल्म साबित हुई। इसमें रामेश्वरी के किरदार और उनकी एक्टिंग को खूब सराहा गया। इस फिल्म में उन्हें बेस्ट सपोर्टिंग Actress के लिए फिल्म फेयर में नॉमिनेशन भी मिला था। फिर 1981 में Agni Pareeksha आई और इसी साल उनकी एक और मूवी Sharda रिलीज हुई। इसमें उन्होंने टाइटल रोल प्ले किया था। ये सभी फिल्में अच्छी चलीं, लेकिन यहाँ आपको ये बताना जरूरी है कि आशा और Sharda जैसी फिल्मों में वो लीड रोल में ना होकर साइड रोल में सिमट चुकी थीं। इसके अलावा उनकी कुछ और फिल्में भी आईं, जैसे Maan Abhimaan, वक्त वक्त की बात, कालका, मुझे कसम है, Aadat Se Majboor, Maan Maryada वगैरह। लेकिन कोई भी फिल्म उनकी पहली फिल्म जैसा जादू नहीं दिखा पाई। रामेश्वरी के साथ एक ट्रेजेडी ये भी रही कि दो तीन फिल्मों को छोड़कर उन्हें अपने दौर के बड़े एक्टर्स के साथ काम करने का मौका नहीं मिला, जिससे उनकी स्टार वैल्यू नहीं बन पाई। इसी तरह एक दो फिल्मों को छोड़ दें तो उन्हें ए क्लास डायरेक्टर भी नहीं मिले जो उन्हें ऊंचा मुकाम दिला पाते। इसके अलावा उनकी नॉन ग्लैमरस इमेज के चलते उनको काम मिलना कम होता जा रहा था। रामेश्वरी को अब ये समझ आ गया था कि हिंदी फिल्मों में करने के लिए उनके पास ज्यादा कुछ नहीं बचा है, इसलिए उन्होंने दक्षिण भारतीय फिल्मों में अभिनय जारी रखा। के विश्वनाथ की फिल्म Seetamalakshmi रामेश्वरी के करियर की क्लासिक फिल्म मानी जाती है, जिसके लिए उन्हें Best Actress का फिल्म फेयर अवार्ड भी मिल चुका है। इसके अलावा सुपरहिट Oriya फिल्म मानिनी में भी उन्होंने बेहद दमदार अभिनय किया। 1987 में रामेश्वरी ने इंस्टीट्यूट के अपने सहपाठी दीपक सेठ से शादी की थी, जो पंजाबी फिल्मों के निर्माता और अभिनेता हैं। इस कपल के दो बेटे भी हैं। फिल्मों के ऑफर कम होने के बाद रामेश्वरी ने छोटे पर्दे पर अपनी किस्मत आजमाई। बाबुल का आंगन छूटे ना, जब लव हुआ, मितवा फूल के जैसे धारावाहिकों में उन्होंने काम किया। अपने पति के साथ मिलकर उन्होंने डायरेक्शन में भी हाथ आजमाए। 1988 में उनके निर्देशन में बनी हिंदी फिल्म हम फरिश्ते नहीं रिलीज हुई, जिसमें राज बब्बर, स्मिता पाटिल, ओमपुरी और पूनम ढिल्लो जैसे कलाकार थे।
में सजन की सजनिया।
अपने पति के साथ मिलकर उन्होंने 2007 में एक पंजाबी फिल्म भी बनाई थी, जो शेक्सपियर के नाटक कॉमेडी ऑफ एरर्स पर आधारित थी। इसके अलावा रामेश्वरी बीच-बीच में कुछ एक फिल्मों जैसे Bunty Aur Babli और F.A.LT.U में भी दिखाई दी।
छोटा सा दिन जैसे एक साल था, दिल का वो हाल
आज फिल्मों से दूर रामेश्वरी एक बिजनेस वुमन बन चुकी हैं। नीमली नेचुरल्स के नाम से उनका एक ब्रांड है, जिसके अंतर्गत नेचुरल स्किन केयर और अरोमा थेरेपी प्रोडक्ट्स बनाए जाते हैं। नूतन, मधुबाला, मीना कुमारी और आशा पारेख की फैन रामेश्वरी अपना एक्चुअल क्रश शशि कपूर को बताती हैं। इतनी ऊंचाई से करियर शुरू करने के बावजूद बहुत कम वक्त में ही गुमनामी के अंधेरे में खो जाने वाली इस अभिनेत्री को इसका कोई मलाल नहीं है। अपनी चमकती और बोलती आंखों से अदाकारी करने वाली इस हीरोइन के हालात पर फिराक गोरखपुरी की ये लाइनें बिल्कुल फिट बैठती हैं। जो उन मासूम आंखों ने दिए थे वो धोखे मैं आज तक खा रही हूँ। जीवन की हर छोटी बड़ी चीज में खुशियां ढूंढने वाली रामेश्वरी आज भी उतनी ही व्यस्त हैं जितनी पहले हुआ करती थीं। जीवन के प्रति उनकी इस सकारात्मक सोच को हमारा सलाम है। फिल्म इंडस्ट्री से दूर रामेश्वरी अपने परिवार के साथ एक सुकून भरी जिंदगी एंजॉय कर रही हैं। हिंदी फिल्मों, साउथ सिनेमा और उड़िया फिल्मों में की गई अदाकारी और उनके काम को हमेशा याद रखा जाएगा।
బాబు, ఒక్క రెండు నిమిషాలు మీతో మాట్లాడాలి బాబు.
ఆ, బయటికి వెళ్తున్నాను, వచ్చి కలుస్తాను.
हम उनकी अच्छी सेहत और लंबी उम्र की कामना करते हैं। हमारी इस पेशकश में आज के लिए इतना ही। अगर ये biography आपको पसंद आई हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और अगर आपका कोई सुझाव हो तो आप हमें कमेंट करके बताएं। आपसे फिर होगी मुलाकात। नमस्कार।
आपका शुक्रिया, आपने याद मुझको किया।